Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे फार्मर के प्रोटेस्ट के बारे में जो अब दिल्ली में हो रहे हैं। पहले ये प्रोटेस्ट पंजाब और Haryana स्टेट में हो रहे थे because ये because हमारे पार्लियामेंट ने तीन ऐसे बिल लेके आए थे। सो, जो तीन बिल थे वो फार्मर्स के अगेंस्ट में थे, मतलब ऐसा फार्मर्स मानते हैं कि ये जो तीन बिल्स है उनके जो राइट्स हैं वो हार्म हो रहे हैं और जो msp का जो इशू है इन तीन बिल्स के अकॉर्डिंग वो सब ख़त्म हो जाएगा, ऐसा फार्मर्स का सोचना है। बट गवर्नमेंट बोल रही है कि ऐसा कुछ नहीं है। सो गवर्नमेंट का इन फार्मर्स के लिए बोलना है कि ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ अफवाहें हैं। तो इसी चीज़ की वजह से farmers protest कर रहे हैं और गवर्नमेंट को बोल रहे हैं जो तीन और बिल्स आते हैं उनको रिपील कर दिया जाए, मतलब उनको हटा दिया जाए। बट अभी गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर रही है, तो इसी चीज़ की वजह से प्रोटेस्ट चल रहे हैं। पहले प्रोटेस्ट पंजाब और Haryana में थे, बट अभी जाके जाके because इन पंजाब Haryana में ये इन प्रोटेस्ट को ज़्यादा मतलब इमेज मतलब एकदम उनको सीरियस नहीं लिया जाता, because जब तक ये ऐसी चीज़ें जब तक दिल्ली जब तक दिल्ली जो कि एक कैपिटल है, सो जब तक ऐसे प्रोटेस्ट जब तक कैपिटल में नहीं होते तब तक उनको लाइटली लिया जाता। और अभी ये प्रोटेस्ट हमारे जो मीडिया है वो भी इतनी अच्छी तरीके से कवर भी नहीं करा, तो इसी चीज़ को देखते हुए ये सब प्रोटेस्ट दिल्ली में किए जा रहे हैं। सो, इसमें देखेंगे आखिर ये प्रोटेस्ट आखिर क्यों हो रहे हैं और then इसके बाद देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल है, because ये प्रोटेस्ट तो होते वो ये प्रोटेस्ट तो होते होंगे, तो इनका हमें एज ए यूपीएससी के तरीके से सोचना पड़ेगा जो हमारे एग्जाम के लिए ठीक हो। तो, तो इसमें देखेंगे हम राइट टू प्रोटेस्ट के बारे में जो कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल इसमें देखेंगे। Then इसके बाद फॉरेन रिएक्शन, मतलब इसमें कुछ farmer protest के लिए कुछ फॉरेन से मतलब कुछ कंट्रीज़ हैं, जैसे कनाडा है, कनाडा के प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट हैं जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने बोला है कि कुछ कमेंट किया है, तो वो भी थोड़ा जानेंगे। सो आज के लेक्चर में ये देखेंगे। तो ये है अल ये, ये कटआउट है अल जजीरा का, जो कि एक वेस्ट एशिया मतलब मिडिल एशिया का न्यूज़पेपर है। तो वो थोड़ा इंडिया के थोड़ा मतलब इंडिया के खिलाफ थोड़ा ये अपनी रिपोर्टिंग करता है। तो इसमें भी यही बोला है कि इंडियाज फार्मर्स रेबेलियन, जो इंडिया का फार्मर जो रेबेलियन जो इमेज आ रही है, तो rattles Modi government, Modi government मतलब इसमें इंडिया गवर्नमेंट के बारे में बात की है, तो इसमें बोला है। तो ये थोड़ा अल जजीरा जो है वो इंडिया के थोड़े अगेंस्ट में बात करता है, because ये इसको थोड़ी बहुत फंडिंग टर्की और बाकी अदर कंट्री से मिल रही रखती है जो इंडिया के अगेंस्ट में होता है। इसी चीज़ की वजह से ये थोड़ा अगेंस्ट में करता है, तो ये इसको ज़्यादा सीरियसली ना लें। लेकिन फिर भी फार्मर्स के जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो तो एक तरह से थोड़े गलत हैं, मतलब गवर्नमेंट जो कर रही है थोड़े इनमें से कुछ बिल बेकार भी हैं, मतलब ऐसे अच्छे भी नहीं हैं जो फार्मर्स के लिए अच्छे भी नहीं। लाइक msp का अभी कुछ उसमें डिसाइड नहीं है कि msp होगी कि नहीं। फार्मर्स बोल रहे हैं कि msp का जो है लॉ है वो हमें रिटर्न में दीजिए, मतलब रिटर्न ऑन पेपर होना चाहिए, बट गवर्नमेंट ने ऐसा भी कुछ क्लियर नहीं किया। इसी चीज़ की वजह से फार्मर्स जो हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। Then इसके बाद कुछ एक और ये है, तो इसमें बोला है जो कनाडा के जो पीएम है जस्टिन ट्रूडो, उन्होंने बोला है बोला है कि जो फार्मर्स के जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं इस इंडिया पर, उनमें अपना कंसर्न जाहिर किया है। और ये जब कब किया है, गुरु नानक की जो जयंती थी उसके उस, उस पर, उस फेस्टिवल पर। सो गुरु नानक दिवस के फेस्टिवल उन्होंने बोला है कि जो फार्मर्स के प्रोटेस्ट हो रहे हैं इंडिया, उन पर कंसर्न जाहिर। तो इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया से कुछ पॉलिटिशियन ने बोला है कि इंडिया अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स, इंडिया की इंटरनल पॉलिटिक्स में कोई भी बाहरी कंट्री दखल न दे। सो ऐसे ही देन इसके बाद एट द प्रोटेस्ट साइड ये इंडियन एक्सप्रेस का कटा उसमें लिखा हुआ कि farmer wants government to give MSP guarantee. तो कुछ फार्मर्स, मतलब फार्मर्स का मेनली मानना है कि जो msp है उसको गारंटीड किया जाए, मतलब ऑन पेपर, मतलब उसको एज ए लॉ की तरह किया जाए। बिकॉज अभी जो ऑर्डिनेंस जो क्लियर हुए हैं, जो अभी तीन बिल जो आए हैं जो क्लियर हुए हैं, उसमें अभी एम एस की, msp के बारे में कोई क्लियरली, क्लियर वे में नहीं देखा हुआ। सो जब तक क्लियर वे में नहीं लिखा होगा तो फार्मर्स ऐसे ही प्रोटेस्ट करते रहेंगे। ऐसे फार्मर यूनियन प्लस जो जो प्रोटेस्ट करने वाला हुआ है वो ऐसा उनका कहना। So while there is no mention of MSP in the law, protesting farmers say that the once APMC mandis weaken after the implementation of new laws. तो इन्हें बोला है कि जब तक जब, जब APMC वाले जो APMC की जो पावर है वो जब नया लॉ इम्प्लीमेंट नहीं होगा तो उनकी जो पावर है वो एकदम वीक हो जाएगी। तो इसी चीज़ को बोला है कि msp का जो लॉ है वो उसमें ऑन पेपर लाया जाए। देन इसके बाद इसमें लिखा है कि farmer protest जो अभी चल रहा है, तो गवर्नमेंट ने बोला है कि government propose panel with farmers, मतलब गवर्नमेंट ने बोला है कि फार्मर्स के साथ एक पैनल क्रिएट करेगी, इसमें रिप्रेजेंट होंगे एक्सपर्ट्स में कुछ एक्सपर्ट होंगे, तो expert discuss new agri law, तो उसके बारे में एक्सपर्ट बोलेंगे उनके साथ कुछ नए एग्री लॉ के बारे में डिस्कस किया जाएगा। तो इसमें बोला है, तो इसमें ये होगा कि farmer union accepted centre offer, तो ना फार्मर्स के जो यूनियन है उनने सेंटर का ऑफर अभी एक्सेप्ट कर लिया है इस पैनल के लिए। तो इस चीज़ को अभी प्रोटेस्ट अभी चल रहे हैं, बट इस पैनल के लिए उन्होंने सेंटर की जो, जो है उन्होंने एक्सेप्ट है उसको एक्सेप्ट कर लिया है, उन्होंने जो डायरेक्शन दिया कि पैनल के लिए। सो इस चीज़ को याद रखना। आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई हैं और आप UPSC Library को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो आप UPSC Library को सब्सक्राइब करें। सो ये इशू यही है कि पार्लियामेंट ने कुछ महीने पहले एक्ट लिया था, मतलब सितंबर एक्ट ऐसा निकाले थे तीन पाँच सौ। सो जो इन एक्ट्स की वजह से वो एक्ट्स थोड़ा मतलब फार्म, फार्मर्स के हित में नहीं है। So more than 500 farmer unions are now a path of agitation. इसी चीज़ की वजह से जो फार्मर जो यूनियन है वो इसके खिलाफ है, जो उनके बिल्कुल उनके हित में नहीं है, msp का कुछ नहीं है, कुछ उसमें और भी इश्यूज हैं। So thousands of farmer from the neighbours state stopped by the police on their way to Delhi, because उन पंजाब और Haryana में पहले स्टेट में जो चल रहे थे protest, but due to the less coverage of media, because अभी मीडिया इतना कम कवरेज दे रही है इन प्रोटेस्ट को, तो इसी चीज़ को देखते हुए अपने को लाइमलाइट में मीडिया में लाने के लिए ये सब चीज़, ये सब प्रोटेस्ट अपने दिल्ली में करना चाह रहे हैं। सो दिल्ली, बिकॉज दिल्ली इसलिए बिकॉज दिल्ली अभी न्यू कैपिटल है, मतलब दिल्ली अभी कैपिटल है इंडिया की। सो अगर कोई भी चीज़ कैपिटल में होती है तो वो नेशनल में, नेशनल की तरह उसको देखा जाता है और उसको थोड़ा मद मतलब एक उसको वेटेज मिलेगी। इसी चीज़ को देखते हुए इसी चीज़ के लिए वो सब दिल्ली की तरफ जा रहे हैं। So are campaigning at several points around the national capital. So यही पॉइंट है। देन इसके बाद इसमें देखेंगे जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, तो प्रोटेस्ट हो रहे हैं तो उसमें जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एंगल जो आता है यूपीएससी एग्जाम के लिए, तो उसमें आता है पहले राइट टू प्रोटेस्ट, जो एक हमारा फंडामेंटल राइट्स में के अंडर आता है, under nine, under article 19। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो अंडर आर्टिकल 19 वन बी क्लॉ, वन क्लॉज बी में दे रखा है कि about the right to assemble peace peaceably and without arms, वो हमारा फंडामेंटल मतलब विदाउट आर्म्स मतलब बिना किसी हथियार के हम ऐसे असेंबल गैदर कर सकते हैं। Thereby right to peaceful protest is bestowed to the Indian citizen by our constitution. मतलब इसका मतलब ये है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है कि हम राइट टू, हम पीसफुल प्रोटेस्ट कर सकते हैं। सो जो अभी फार्मर्स कर रहे हैं वो पीसफुल प्रोटेस्ट ही कर रहे हैं, बट वो पुलिस का, पुलिस के पास कुछ ऐसे कानून है, कुछ ऐसे हैब लेके उन प्रोटेस्ट को दबाया जा सकता है, बिकॉज इसमें कुछ अलग इसमें क्लॉज भी दे रखे हैं। सो इसमें दे रखे हैं आर्टिकल 1992 में इसमें दे रखा है कि इम्पोज रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन, मतलब कुछ ऐसे इम्पोज रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन भी लाए जा सकते हैं उन, उन प्रोटेस्ट पर, like impose a reasonable restriction on the right to assemble peacefully and without arms and to freedom of speech and expression on none of these rights are absolute in nature, because ये जितने भी राइट्स हैं वो एब्सोल्यूट इन नेचर पे नहीं है, बिकॉज उन पर, उन, बिकॉज उन पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगाया जाता है। सो इसमें याद रखना, अगर आपको, आपको फंडामेंटल राइट्स मिले हुए हैं तो वो एकदम एब्सोल्यूट पावर में नहीं है, उन पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके बाद जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है are impose on the interest of the sovereignty and integrity of India. तो जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाएंगे वो sovereignty and integrity of India के बेसिस पर ही लगाए जाएंगे, जो अभी लगाए जा रहे हैं, बिकॉज जब नेशनल कैपिटल में आ गए तो इस सो इसी नेशनल कैपिटल को डिफेंड करने के लिए सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया का हवाला देते हुए उन फार्मर्स के, उन फार्मर्स के प्रोटेस्ट को दबाया जाता है, मतलब दबाया मतलब उनको डिफेंड किया जाता है। देन सिक्योरिटी ऑफ स्टेट हो गया, friendly relation with foreign state, then public order, ये सारे इसमें रीजन है कि उनको एज ए रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन पर उन पर उन प्रोटेस्ट को ऊपर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं। सो, इसमें ये बताया गया है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो गया, डिफेमेशन हो गया या इंसिडेंट ऑफ ऑफेंस हो गया। सो, ये उसमें रीजन दिए गए हैं रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगाने के। देन उसमें एक एग्जांपल दे रखा है प्रोटेस्ट के बारे में, जहाँ से ये प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया। लाइक इसमें सबसे मोस्ट फेमस हो गया चिपको मूवमेंट जो 1973 में हुआ था उत्तराखंड में, अपर अलकनंदा वैली। सो काफ़ी फेमस ये इंसिडेंट है, इस चीज़ को आप याद रखना। इसमें, इसमें यह है कि जो कि ये जो मूवमेंट हुआ था वो फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए हुआ था, फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए हुआ था इस और ये, ये होता उत्तराखंड में।
So it it to created a precedented of commencing non violence protest. जो ये पहला प्रोटेस्ट है जो नॉन वायलेंस था, पहला नहीं, इससे पहले और भी था, बट इसको एज ए एज ए मिसाल की तरह मतलब इसको देखा जाता है, एग्जाम्पल की तरह देखा जाता है। So non violence protest in India followed by the Andhra Telangana movement. So इसके बाद काफ़ी सारे ऐसे मूवमेंट चलते कि बाकी अदर स्टेट्स में, लाइक आंध्रा हो गया, तेलंगाना हो गया एंड मैनी मोर। सो इसको एक एज ए डायरेक्शन में एक मिसाल की तरह देखा जाता है, चिपको मूवमेंट की तरह। तो इसमें एक एग्जाम मैंने एग्जाम्पल दिया। सो ये जो farmer protest हो रहे हैं इनके बारे में देखते हैं। So they are been strong protest from the farmers specially from the state. So जो ये farmer protest हो रहे हैं, जो मैंने बताया कि स्पेशली पहले ये पंजाब और Haryana स्टार्ट हुए, बाद में ये न्यू दिल्ली मतलब दिल्ली की तरफ जाने लगे अगेंस्ट। और ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो तीन जो बिल आए थे फार्म बिल, उनके अगेंस्ट में हो रहे हैं, because that seeks to replace ordinance. और इनका इनको इन प्रोटेस्ट का उद्देश्य है कि जो बिल आए उनको वापस लिया जाए, जो रिप्लेस द ऑर्डिनेंस जो जून 2020 में आए थे। सो ये दो ये जो बिल थे, these bill in bring change in some some मतलब key aspects of farm economy. मतलब कुछ ये ऐसे थे कि जो फार्म इकोनॉमी है उनमें से कुछ ऐसे की चेंजेस लाने वाले थे। So like trade in agriculture हो गया, कमोडिटी वाला हो गया, देन प्राइस इंश्योरेंस में होने उसमें चेंजेस आने वाले थे, देन फार्म सर्विस हो गया, फार्म सर्विस में कुछ चेंजेस आने वाले थे, लाइक उसमें कॉन्टैक्ट वाले में इसमें फार्म सर्विस में जो होता है, देन स्टॉक लिमिट्स हो गया या एसेंशियल कमोडिटीज़ हो गया। तो इन सब चीज़ों में कुछ कुछ की चेंजेस आने वाले थे। इसी चीज़ को देखते हुए farmers protest कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि ये जो बिल आए हैं तीन, उनको वापस लिया जाए। सो, ये जो तीन बिल थे वो किसके बेसिस पर आए थे, किन के ऊपर आए थे? पहला हो गया farmers produce trade and commerce जो प्रमोशन एंड फैसिलिटेशन बिल 2020, ये एक पहला आया था। देन सेकंड वन है farmers empowerment protection agreement of price insurance and farm service bill 2020, ये second one. Second third one is essential commodities amendment bill 2020। ये तीन बिल लाए गए थे जो पास कर दिए। पहले ये लोकसभा से पास हुए, बाद में फिर राज्यसभा से पास हुए, फिर बाद में प्रेसिडेंट ने अपना असेंट कर दे दिया बहुत ही कम समय में। सो ये अब ये पूरा लॉ बन गया। सो इन्हीं के अगेंस्ट ही फार्मर्स फार्मर्स जो हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। सो, अगर आपको इन बिल्स के बारे में और ज़्यादा जानना है तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं, वाई फार्मर्स आर प्रोटेस्टिंग। इसमें बता इसमें काफ़ी डिटेल्स में बताया गया और लगभग बारह सौ लोगों ने ये वीडियो देख देखिए, तो आप इसको ज़्यादा और अगर आपको और ज़्यादा नॉलेज चाहिए तो आप इस वीडियोज़ को देख सकते हैं। देन इसके बाद में इसके ऊपर कुछ प्रोटेस्ट के ऊपर जो farmer protest नहीं मतलब जो राइट टू प्रोटेस्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने अपने कुछ जजमेंट भी है उसके, तो उसने कुछ कमेंट भी किया। तो सुप्रीम कोर्ट का कुछ देख लेते हैं इसमें। देन इसमें बोला गया है कि the Supreme Court has upheld the right to peaceful protest against the law. So Supreme Court ने बोला है जो राइट टू प्रोटेस्ट वाला है उसको सही ठहराया और बोला है कि ये अगेंस्ट के लॉ के नहीं है। ऑल्सो बोला है कि also clear that public way and public space can not be occupied and that too indefinite. उसमें बोला कि राइट टू प्रोटेस्ट आप कर सकते हैं, ये आपका अधिकार है, बट जो बट जो पब्लिक वे है या पब्लिक स्पेस है उसको आप इस इलीगली मतलब ऑक्यूपाई नहीं कर सकते, can not be occupied and that too indefinite. So इसमें यह है कि एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप प्रोटेस्ट भी कर सकते हैं, पर दूसरी तरफ ये भी बोला है कि आप जो पब्लिक प्लेस है उसको ऑक्यूपाई नहीं कर सकते। सो, ये जो रूलिंग आई थी उसमें जो जजमेंट आया था कब आया था, एक पिटीशन फाइल करी गई थी, ये, ये कब गई थी, जब दिल्ली में जब सी ए और एन आर सी वाले जो चल रहा था प्रोटेस्ट, इनके टाइम पर ये पिटीशन फाइल गई थी। So highlighting the problem cause by the protest which led to a road block, because जब इसमें काफ़ी सारे शाहीन बाग, जो शाहीन बाग में ये सब प्रोटेस्ट कर ले, चल रहे थे तो वहाँ पर रोड ब्लॉक कर दी थी और कुछ ट्रैफिक प्रॉब्लम आ गई, तो इसी चीज़ को देखते हुए वहाँ पर ये पिटीशन डाली गई। देन इसके बाद आगे बताइए sit in the protest against बताइए थे जो सिटीज अमेंडमेंट एक्ट चल रहा था जो सी ए दो हज़ार उन्नीस वाला, तो शाहीन बाग में उस चीज़ को देखते हुए पिटीशन डाली गई दो हज़ार उन्नीस से लेके मार्च दो हज़ार बीस तक ये चला चला। बाद में ये लॉकडाउन में कोरोना वायरस की वजह से इसको ख़त्म कर दिया गया। देन इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के कुछ स्टेटमेंट है राइट टू प्रोटेस्ट या जो प्रोटेस्ट करने के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ अपने स्टेटमेंट दिए जो काफ़ी अच्छे हैं, मतलब एकदम बैलेंस्ड वे में उसने सुप्रीम कोर्ट ने अपना ये स्टेटमेंट दिए जो काफ़ी आंसर राइटिंग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो इसमें बोला गया कि democracy and dissent go hand to hand. इसमें बोला कि डेमोक्रेसी और प्लस जो मतभेद होता है वो एक साथ चल सकते हैं, बट डेमोन्स्ट्रेशन जो एक्सप्रेस कर रहे हैं डिसेंट, मतलब जो डेमोन्स्ट्रेशन हो गया, जो वो हो गया, वो जो मतभेद जो एक्सप्रेस करते हैं उसके लिए कोई भी जगह नहीं, मतलब वो एकदम अकेला, मतलब आप डेमोक्रेसी के साथ मतभेद चल सकते हैं, बट जो मतभेद जो प्रदर्शन के खिलाफ जो प्रदर्शन के खिलाफ आते हैं या जो इलीगली जो प्रोटेस्ट होते हैं वो एक साथ नहीं चल सकते। सो ये काफ़ी सुंदर तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने अपना ये इसमें स्टेटमेंट दिया है। देन इसके बाद बोला है कि seed of protest and dissent were sown deep during the freedom struggle. मतलब उसने बोला है कि जो प्रोटेस्ट का जो है, ये जो मतभेद वाला जो है, वे इनके जो बीज हैं वो पहले ही फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान ही मतलब होने लगे थे, मतलब डाल दिए थे बीज, ऐसा उसने बोला, सुप्रीम कोर्ट का कहना है। But dissent against the colonial rule, पर इसने उनका सुप्रीम कोर्ट ये बोलना है जो ये बीज डाले गए थे वो कॉलोनियल रूल के अगेंस्ट में डाले गए, बट ना कि जो सेल्फ रूल डेमोक्रेसी उसके अगेंस्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी बैलेंस वे में बोला है कि जो राइट टू प्रोटेस्ट है वो कॉलोनियल रूल के अगेंस्ट में था, ना कि जो सेल्फ रूल डेमोक्रेसी उसके अगेंस्ट में है। सो ये इसने बोला है, सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी अच्छे वे में इसको एक्सप्लेन किया है। सो इसके बाद इसमें बोला है कि in a democracy right to free speech and peaceful protest are treasured. इसमें बोला है कि जो फ्री स्पीच है और जो पीसफुल प्रोटेस्ट है वो एक खजाने की तरह है, बट और बोला कि must be encourage and respected, और इसको इन, इस, इन सब चीज़ों के ऐसा इनको और इनकरेज करना चाहिए, मतलब आगे बढ़ाना चाहिए और उसको रेस्पेक्ट करना चाहिए। तो ये सुप्रीम कोर्ट के खुद के वर्ड हैं, इसको आंसर राइटिंग में काफ़ी हेल्प मिलेगी। सो इसमें ऐसा बोला गया कि राइट टू प्रोटेस्ट के खिलाफ, मतलब राइट टू प्रोटेस्ट की आगे इसमें, इसमें बोला गया कि फ्री स्पीच और जो पीसफुल प्रोटेस्ट है वो एकदम खजाने की तरह उसको और ज़्यादा इंक्रीज करना चाहिए, बट जो प्रोटेस्ट पीसफुल है उसके खिलाफ, ना कि जिसमें मारा माराधाड़ी होती है, जो एकदम पीसफुल नहीं है, जिसमें आर्म्स का यूज़ होता है, वो उसके खिलाफ तो बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने सख्त कार्रवाई की है। सो इसमें जो मेन प्रॉब्लम ये है कि इस जो अभी जो farmer protest चल रहे हैं, जो फार्मर्स के जो प्रोटेस्ट है, उसमें सबसे मेन प्रॉब्लम ये बता दी कि एम एस की वाली प्रॉब्लम है। सो इसमें बिकॉज इसमें लॉ में दे so protesting farmers say that once A P P M C mandi is begun the after the implementation of so बोला कि जो नए लॉ हैं, जब नए लॉ के अकॉर्डिंग जब A P M C mandi implement, जो नए लॉ इम्प्लीमेंट, इम्प्लीमेंट होंगे तो ए पी एम सी मंडी है वो काफ़ी वीक हो जाएगी। सो एम पी एम एस पी जो बेस जो प्रोक्योरमेंट जो खरीदारी होगी वो बिल्कुल ना के बराबर हो जाएगी। सो ऐसा उनका बोलना है फार्मर्स यूनियन का। इसके अलावा जो जननायक जनता पार्टी है जो Haryana में की है, तो Haryana की लोकल पार्टी है। सो अभी जो ये कोलिजन पार्टनर है बीजेपी की Haryana में, उन्होंने इसी ट्यूसडे को बोला है कि अगर सेंटर रिटर्न में अगर एसोसिएशन देती है एम एस की ठीक एम एस, एम एस पी के लिए तो ये ठीक रहेगा, अदरवाइज वो अपना सपोर्ट वापस, वापस ले सकते हैं। तो ऐसा जननायक जनता लोक पार्टी का कहना है। तो इस चीज़ को ये उन्होंने बोला कि msp के मतलब फादर्स को, फार्मर्स को देखते हुए उन्होंने ऐसा स्टेटमेंट दिया, बिकॉज इससे पहले पंजाब में जो अकाली दल था, अकाली दल बीजेपी की ही मतलब एनडीए का पार्ट था जो बीजेपी का है, तो उसने भी अपना जो अलाइस है उसने अपना जो सपोर्ट, सपोर्ट जो था वो वापस कर लिया फ्रॉम वो इसी प्रोटेस्ट की वजह से। ऐसे ही सेम अभी कंडीशन जननायक जनता पार्टी की है, ऐसा उसने बोला है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। सो वे फॉरवर्ड में अगर इसमें लिखा जाए तो इसमें, इसमें लिखा जाता था, लिखा जाएगा विदाउट स्ट्रॉन्ग, इसमें ये है कि ये जो बिल आए थे तीन, तो इसमें जो बिल थे इसमें कोई भी ऐसा स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशन नहीं था जो ऐसा अरेंजमेंट इसमें नहीं किए थे जो कि फ्री मार्केट को ठीक से उसको यूटिलाइज एग्जीक्यूट कर सके। सो तो सो, सो जो फ्री मार्केट है वो एकदम हार्म हो जाएगी अगर, अगर अचानक से ऐसे तीन लॉ आने लगे, ऑर्डिनेंस आने लगे। सो द फ्री मार्केट में harm lack of unorganised small farm, जो स्मॉल फार्म फार्म है जो अनऑर्गेनाइज्ड हैं वो हार्म होंगे। इसके अलावा जो प्रोडक्टिविटी है वो एकदम काफ़ी गिर जाएगी, बिकॉज जो बिकॉज जो अभी लॉकडाउन के दौरान, जो पेंडेमिक के दौरान जो इकोनॉमी थी, वो इकोनॉमी तो बिल्कुल गिर चुकी, बट जो एग्रीकल्चर जो सेक्टर था, जो फर्टिलाइजर वाला सेक्टर था, वही थोड़ा ग्रो कर रहा था। सो।
इस चीज़ को थोड़ा देखना पड़ेगा कि अगर आपको ग्रोथ भी चाहिए, जो इंडिया की भी जो ग्रोथ चल रही है, ग्रोथ का जो मेन जो रीज़न था वो एग्रीकल्चर सेक्टर था, जो फर्टिलाइजर जैसा, ना कि बाकी अदर कोर सेक्टर थे। सो इस चीज़ को अब याद रखना। सो इसमें बताया कि without strong institutional arrangement the free market में harm lakhs of unorganised small farmers who have been remarkably productive and showed up the economy even during the pandemic. During मतलब पेंडेमिक के टाइम भी ये सब, ये सब चीज़ें इकोनॉमी को बूस्ट करती रहती हैं, ग्रोथ करती रहती हैं। देन इसके अलावा इस बोला है कि it must unconditionally reach out the farmers and empathetically listen to them and not precipitate a crisis by high handed. मतलब एकदम पेशेंस, पेशेंस की, पेशेंस से इन सब चीज़ों को हैंड, हैंडल किया जाए, इसमें ये कहा गया है। सो, और इसके जाते जाते इसमें कुछ फैक्ट्स हैं जो मैं बताता जाता हूँ। सो, इसमें ये है कि more than 75% of the rice and wheat production produce in Punjab Haryana was procured by the government agency. So ये इसका मेन रीज़न ये है, सो ये मेन रीज़न जो है कि पंजाब प्लस हरियाणा के जो किसान ही इतना ज़्यादा क्यों पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो इसका मेन रीज़न ये है कि जो पंजाब जो हरियाणा में जो राइस और वीट का जो प्रोक्योरमेंट होता है वो मेनली गवर्नमेंट एजेंसी के द्वारा होता है, जिसका 75% होता है। तो इसी चीज़ को वजह से वहाँ के किसानों को ही msp पर ही ज़्यादा खतरा लग रहा है, बिकॉज अगर ये सब चीज़ें हुई तो गवर्नमेंट ऐसे प्रोक्योरमेंट नहीं करेंगे और प्राइवेट प्लेयर कम और कम प्राइ-, और जो प्राइवेट प्लेयर होंगे वो एकदम कम प्राइस में उसको प्रोक्योरमेंट करेंगे। इसी चीज़ की वजह से msp पर उनको ज़्यादा जोर देना पड़ रहा है फार्मर्स। सो और ये जो मैप है इसमें पता चलेगा procurement of rice and wheat तो सबसे ज़्यादा हरियाणा और पंजाब वाला है, बाद में एमपी है। तो इस चीज़ को आप याद रखना ये मैप में, सो मैप नहीं, ये इस फि-, इस फिगर में पा-, अच्छे तरीके से डायग्राम में पता चल जाएगा। सो ये फैक्ट्स है जो बाद में काफ़ी काम आएगा। सो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।